Welcome back to my channel friends, मेरा नाम है शिवम। आज हम बात करने वाले हैं कैसे आप aws account को क्रिएट कर सकते हो और कैसे आप फ्री में फ्री टायर पा सकते हो जहाँ पे आपको एक साल के लिए फ्री होस्टिंग मिलती है। उसके लिए आपको क्या करना है, आपको जाना है Amazon web server के ऊपर और आप आने वाले मेरी वीडियोस को देखना चाहते हो जिसमें मैं बताने वाला हूँ इंस्टेंस कैसे क्रिएट करना है, AWS पे वेबसाइट को कैसे होस्ट करना है और अगर आपको और देखना है कि कोड कैनियन की वेबसाइट को कैसे अपलोड करना है, वर्डप्रेस कैसे इंस्टॉल करना है, तो उन सबके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और आने वाली वीडियोस को के लिए बेल आइकन को ऑन कर दो और जिससे कि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे टाइम टू टाइम। तो हम बात कर लेते हैं AWS पे। यहाँ पे आपको फ्री टायर मिलता है। फ्री टायर्स में आपको सेवन फिफ्टी आवर्स मिलते हैं ई सी टू में, जहाँ पे आपको टी टू माइक्रो मिलता है जहाँ पे स्टोरेज के लिए five G B S three storage मिलता है आपको, जहाँ पे आप स्टोर कर सकते हो अपने डेटा को, और सेवन फिफ्टी आवर्स मिलते हैं आर डी एस और बाकी भी बहुत कुछ मिलता है, कंप्यूट क्लाउड, डेटाबेस। आप वहाँ पे जाके आपसे पूरा चेकआउट कर सकते हो स्क्रॉल करके। काफ़ी सारे पेजेस हैं जहाँ पे आपको काफ़ी सारी डिटेल्स मिलेगी आपको चेकआउट करने के लिए। उसके बाद अगर आप चेकआउट करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है फ्री ट्रायल्स, ऑलवेज फ्री, कौन कौन सी सर्विसेज जो आपको ऑलवेज फ्री मिलती है वो भी चेक कर सकते हो। और उसके अलावा आपको स्टोरेज वगैरह गेम के लिए आप देख सकते हैं कि किस किस चीज़ के लिए। अब बात कर लेते हैं अकाउंट क्रिएशन के ऊपर। तो यहाँ पे कुछ फाइव स्टेप्स में आपका अकाउंट क्रिएट हो जाता है। तो आपको पहला स्टेप में आपको अपनी डिटेल्स फिलअप करनी होती है जिसमें आपको ईमेल आईडी और पासवर्ड देना होता है, एक यूज़र नेम। तो यहाँ पे हमने क्लिक करा है Create Account और ओपन होते ही यहाँ पे बेसिक डिटेल्स फिलअप करेंगे। जैसे ही ओपन होता है यहाँ पे आपको देना अपना email ID, passwords, confirm password and एक अकाउंट नेम। और उसके बाद क्लिक करना है आपको कंप्लीट Continue विद स्टेप वन। तो मैं यहाँ पे एक अकाउंट नेम दे देता हूँ। तो यहाँ पे दी मैंने एक ईमेल आईडी और यहाँ पे हमने एक दिया पासवर्ड। पासवर्ड में upper case, lower case, number और नॉन अल्फा न्यूमेरिक करेक्टर्स होने चाहिए, तभी आपका पासवर्ड होगा, एक्सेप्ट करेगा, वरना पासवर्ड एक्सेप्ट नहीं होगा। और कंफर्म पासवर्ड में आपका सेम ही पासवर्ड होना चाहिए जिससे कि कंफर्मेशन मिल सके। और अगर आपने कोई ईमेल आईडी पहले यूज़ किया तो ये आपको एरर देगा ऑलरेडी एग्जिस्ट, और आपको कोई भी नई ईमेल आईडी यूज़ करनी पड़ेगी अगर जो आप पहले कभी यूज़ नहीं हो AWS पे। उसके बाद आपको क्लिक करना है create continue and step one complete. तो आपका पहला स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अब आते हैं सेकंड स्टेप पे, जहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है पर्सनल या बिजनेस। अगर आप बिजनेस पर्पज़ के लिए यूज़ करो तो बिजनेस, नहीं तो पर्सनल यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको देना फुल नेम और यहाँ पे आपको देना है phone number. यहाँ से सिलेक्ट करनी है आपको अपनी कंट्री। यहाँ पे देना आपको अपना एड्रेस वगैरह, अपनी डिटेल्स, बेसिक डिटेल्स।
City, state, postal code is a आपका पिन कोड, जो आपका पिन कोड आप यूज़ करते हैं। तो हमारा उत्तराखंड का देहरादून का पिन कोड है two four eight double zero one. और यहाँ से आपको टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, then go to the next page on third step. Third step में आपको बेसिक कार्ड डिटेल्स डालनी है अपनी, जो आपकी कार्ड डिटेल्स हैं, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड, आप इन्हीं में से डाल सकते हैं। वीज़ा, मास्टर कार्ड एक्सेप्टेबल है और कोई कार्ड एक्सेप्ट नहीं करेगा। उसके बाद आपको इसको फिलअप करके वेरीफाई करना है, थर्ड स्टेप कंप्लीट। तो इस पार्ट को मैं स्किप कर रहा हूँ और इसके बाद हम चलते हैं फोर्थ स्टेप पे। फोर्थ स्टेप पे आपको सिंपली अपना यहाँ पे सिलेक्ट करना है बेसिक और support plan free, and then आपको क्लिक करना है आपको continue with complete with sign up. Congratulations, आपका अकाउंट साइन अप हो चुका है और अब आप यहाँ से कंसोल पे जाके अपना आपको लॉगिन करके अपनी वेबसाइट को होस्ट कर सकते हैं अमेज़ॉन पे। इसमें सिर्फ इतना ही था। अगर आप सबको वीडियो पसंद है तो please like and comment and don't forget to subscribe.